Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं महादेवी वर्मा का जीवन परिचय, वो भी हम लोग ट्रिक से याद करने वाले हैं। तो इसका ट्रिक क्या है, तो सबसे पहले आपको लिखना होता है उनके जन्म के बारे में, फिर जन्म स्थान के बारे में, उसके बाद पिता माता मृत्यु, उसके बाद पत्रिका और कौन सी उनकी कृति है उसके विषय में हमें लिखना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको हम याद कैसे कर सकते हैं, तो आपको याद रखना है इनका जन्म कब हुआ था, 1907 ईस्वी में, और जन्म स्थान था फर्रुखाबाद, और पिता का नाम गोविंद प्रसाद और माता का नाम हेमरानी देवी था। तो इसको आप कैसे याद कर सकते हैं, आपको पता है कि गोविंदा एक एक्टर है, ठीक है ना। तो आप याद कर सकते हैं इसको कि गोविंदा जो था वो फर्रुखाबाद गया, गोविंदा जो था वो फर्रुखाबाद गया था और कितने बजे, तो सात बजे गया था, और किसके साथ, तो हेमरानी के साथ गया था। तो गोविंदा हेमरानी के साथ फर्रुखाबाद सात बजे गया। तो इससे आप याद कर सकते हैं गोविंदा से गोविंद प्रसाद, एंड गया कहाँ वो, तो फर्रुखाबाद, तो फर्रुखाबाद एंड सात बजे, तो सात बजे, और किसके साथ गया, तो हेमरानी देवी के साथ वो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप इस तरीके से इसको याद कर सकते हैं। और आप इसका एक से दो बार रिवीजन करते हैं तो ये आपको याद हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इनकी जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। तो इसको आप कैसे याद कर सकते हैं, इसको आप याद कर सकते हैं कि सात के बाद क्या आता है। यहाँ पे अगर आप देखें तो इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ सात में, तो सात के बाद आठ आता है, उसके बाद आपको इंटरचेंज कर देना है, यानी कि इसको इधर लिख देना है। जैसे कि यहाँ पे सात के बाद आठ आता है तो सात के बाद आठ, सात आठ नहीं करते, इसको इंटरचेंज कर देंगे, ठीक है ना। तो हमको क्या करना है, आठ एंड सात लिख देना है, तो हो गया ना उन्नीस सौ सतासी, तो हो जाएगा उन्नीस सौ सतासी इनका मृत्यु हुई थी इनकी। उसके बाद पत्रिका, पत्रिका इनकी थी चांद, कृति यामा निहार नीरजा। तो यामा तो इनकी बहुत ही प्रसिद्ध कृति है, ये आपको पता होगा। एंड चांद निहार नीरजा, इसको कैसे याद कर सकते हैं, तो आपको याद करने का ट्रिक यही है कि आप याद कर सकते हैं चांद को निहारते निहारते नीरजा यानी कि नींद से सो गई। कौन सो गई, तो महादेवी वर्मा चांद को निहारते निहारते और उनको नींद आ गई, चांद को निहारते निहारते उनको नींद आ गई। तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं फ्रेंड। अगर आपको ये पूरा याद हो चुका है तो आप इससे अब जीवन परिचय आसानी से बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं अभी हम देखते हैं। तो अब आप इस यहाँ पे जीवन परिचय का हेडिंग डालेंगे, उसके बाद लिखेंगे महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 ईस्वी को उत्तर प्रदेश राज्य के फर्रुखाबाद नामक जनपद में हुआ था। इनके पिता का नाम गोविंद प्रसाद तथा माता का नाम हेमरानी था। इनकी माता एक धार्मिक स्वभाव की महिला थी। इनकी प्रारंभिक शिक्षा इंदौर में तथा उच्च शिक्षा प्रयाग में हुई। इन्होंने संस्कृत भाषा में एमए उत्तीर्ण किया और प्रयाग महिला विद्यापीठ में प्रधानाचार्य हो गई।
इनका विवाह छोटी आयु में हो गया था और इनके जो पति थे उनका नाम था रूप नारायण वर्मा था। कुछ वर्षों तक ये उत्तर प्रदेश विधान परिषद की मनोनीत सदस्य भी रही। इन्होंने नारी स्वतंत्रता के लिए सदैव संघर्ष किया और उन्होंने अधिकारों की रक्षा के लिए नारियों का शिक्षित होना आवश्यक बताया। इतना लिखने के बाद आपको साहित्यिक सेवाएं का हेडिंग डालना है। उसके बाद आप लिख सकते हैं, इनकी साहित्यिक सेवाओं के लिए राष्ट्रपति ने इन्हें पद्म भूषण अलंकार से सम्मानित किया। इनकी मृत्यु सन उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को हुई। और इनकी प्रमुख रचनाएं में आप लिख सकते हैं अतीत के चलचित्र, रश्मि, नीरजा, निहार, साध्य गीत, दीपशिखा इत्यादि। कम से कम दो आपको जरूर लिखना है रचनाएं में। और इनके जो पति थे उनका नाम था रूप नारायण वर्मा। और संस्मरण एवं रेखाचित्र तो स्मृति की रेखाएं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप जीवन परिचय को लिख सकते हैं। और अगर आप एक से दो बार इसको रिवाइज करेंगे, रिवीजन करते हैं, तो ये अपने आप आपको याद हो जाएगा फ्रेंड्स। तो आई होप आप लोग को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.